हेलो दोस्तों, आज बात करने वाले हैं magic pain relief के बारे में। magic pain relief एक आयुर्वेदिक दवा है। magic pain relief tablet के रूप में मिलता है कोई भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पर। magic pain relief का आमतौर पर ज़्यादा इस्तेमाल होती है रूमाटाइटिस, अर्थराइटिस में, लो बैक पेन में, गाउट में, जॉइंट पेन में इस्तेमाल होता है। इसके अलावा और भी दूसरे समस्याओं में भी इस्तेमाल होता है magic pain relief का। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए जानते हैं दोस्तों, magic pain relief का किन किन बीमारियों में लिया जाता है। जोड़ों में अत्यधिक दर्द से भी राहत दिलाता है। जोड़ों के अकड़न से भी राहत दिलाता है। जोड़ों के सूजन से भी राहत दिलाता है। जोड़ों की लाली को भी ठीक करता है। जॉइंट्स की गति में कठिनाई को भी राहत दिलाता है। घुटने का दर्द और सूजन को कम करता है। घुटने के मूवमेंट और लचीलापन को सामान्य करता है। शरीर के निचले भाग को मजबूत बनाता है। पिंडली की मांसपेशियों की दर्द से भी राहत दिलाता है। स्किन कैप के दर्द में कमी और मूवमेंट को सुधारता है। मसल्स को मजबूत बनाता है। घुटने में संतुलन को सुधारता है। बैठने चलने की तकलीफ में भी राहत दिलाता है। पीठ के निचले भाग में हल्के हल्के जकड़न या चुभन से भी राहत दिलाता है। सीधे खड़े होने में भी मुश्किल से भी राहत दिलाता है। कभी कभी किसी भी खेल में चोट या मोच लग जाने पर तुरंत बाद दर्द होता है, उससे भी राहत दिलाता है। ज़्यादातर भारी उठाने से भी कमर में दर्द होता है, उससे भी राहत दिलाने में मदद करता है। गर्दन के दर्द से भी राहत दिलाता है। रीढ़ की हड्डियों के भी दर्द से राहत दिलाता है। गर्दन में दर्द और अकड़न को दूर करता है। सिर में दर्द जो गर्दन से शुरू होता है, उससे भी राहत दिलाता है। बाजू और कंधे में दर्द से भी राहत दिलाता है। पूरी तरह से गर्दन को घुमाने या मोड़ने में अक्षमता से भी राहत दिलाता है। गर्दन घुमाने पर पिसने जैसी आवाज़ या संवेदना महसूस होना से भी राहत दिलाता है। किसी एक या अधिक जोड़ों में गंभीर दर्द होना से भी राहत दिलाता है। जोड़ों में जलन होना और नरम हो जाना से भी राहत दिलाने में मदद करता है। magic pain relief का नुकसान के बारे में बात करें तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार इसे लेने से नुकसान होने का खतरा कम रहता है, क्योंकि हमेशा डॉक्टर मरीजों के उम्र, उनकी स्थिति, उनके लिंग, उनकी पिछली समस्याओं को देखकर ही कोई भी दवा को सजेस्ट करते हैं। इसलिए कोई भी दवा लेने से पहले कृपया डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है।
क्योंकि हर मरीजों के मामले अलग अलग होते हैं, इसलिए मरीजों के डोज भी अलग अलग हो सकता है। फिर भी magic pain रिलीफ का साधारण डोज हुआ दिन में एक बार खाना खाने के बाद लिया जा सकता है। इस दवा को चबाकर या कुचल कर नहीं खाना चाहिए, इसे पानी के साथ निगल लेना चाहिए। magic pain रिलीफ के डिब्बे में तीन कलर के दवा है। तीन कलर के दवा को एक साथ ही लेना चाहिए।